Hello everyone, welcome to my channel the pretty girl. If you watch me for the very first time then my name is Sneha and आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक easy and simple makeup look for Rakhi. इस बार राखी में हम लोग बाहर नहीं निकल सकते हैं, इसीलिए मैंने इस लुक को बहुत ही सिंपल रखने का ट्राई किया है। That's why मैंने आज कोई भी फाउंडेशन यूज़ नहीं किया है। Let's start the video. Makeup करने से पहले स्किन केयर करना बहुत ही ज़रूरी होता है, तो मैं स्किन केयर से ही स्टार्ट करूँगी। आज मैं good vibes का cucumber glow tonar अप्लाई कर रही हूँ। टोनर को डैप डैप करके अच्छे से पूरे फेस पे मैं अप्लाई कर रही हूँ। आज मैं कोई भी फाउंडेशन यूज़ नहीं करूँगी, तो मैंने यहाँ पर कोई भी प्राइमर यूज़ नहीं किया। नेक्स्ट मैं good vibes का रोज़ हिप सीरम अप्लाई कर रही हूँ। इसे अप्लाई करने से फेस पर एक बहुत ही अच्छा ग्लो मिलता है। इसका फुल रिव्यू भी मेरे चैनल पे है, so go and check that video. ये अफोर्डेबल प्राइस में बहुत ही अच्छा एक फेस सीरम है। इसे यूज़ करने से फेस बहुत ही सॉफ्ट एंड स्मूथ हो जाती है। जो जो प्रोडक्ट मैं आज यूज़ कर रही हूँ सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी। सो, आप लोग देख सकते हो इसको अप्लाई करने के बाद इंस्टेंटली मेरे फेस पर कितना ग्लो आ गया है। अगर आप लोग और कुछ अप्लाई करना नहीं चाहते हो तो इस सीरम के साथ लिपस्टिक और एक काजल से ही काम चल सकती है। नेक्स्ट मैं एक स्पूली की मदद से मेरा आईब्रोज़ को सेट कर रही हूँ। आज मैं इस Olivia pan stick को एज अ कंसीलर यूज़ कर रही हूँ और मेरा शेड है ज़ीरो थ्री नेचुरल। एक फ्लैट ब्रश की मदद से मैं इस कंसीलर को मेरे दोनों आईज़ पर अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ। फ्लैट ब्रश यूज़ करने से बहुत ही अच्छे से कंसीलर अप्लाई हो जाती है। नेक्स्ट मैं कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड करने के लिए एक डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ करूँगी। आप लोग देख सकते हो ब्यूटी ब्लेंडर से कितना जल्दी और कितना अच्छे से ब्लेंड हो जाती है। नेक्स्ट आईज़ को सेट करना भी बहुत ज़रूरी होता है और आज मैं आईज़ को सेट करने के लिए lakme radiance compact powder का यूज़ कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं आज आई शेडो के लिए एस एफ आर का न्यूड पैलेट यूज़ कर रही हूँ। मेरा आइज़ हुडेड है तो क्रीज डिफाइन करना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। क्रीज डिफाइन करने के लिए मैं एक लाइट शेड को यूज़ कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं एक ब्राउन शेड को लेकर मेरा आउटर क्रीज पर अप्लाई कर रही हूँ। आप लोग देख सकते हो मेरे दोनों आइज़ पर कितना डिफरेंस आ गया है। क्रीज डिफाइन करने से बिग आईलिड का एक इल्यूशन क्रिएट होता है, इसीलिए मैं क्रीज को बहुत अच्छे से डिफाइन करने का कोशिश कर रही हूँ। अभी तो मास्क पहनना मैंडेटरी है, तो मेकअप का मेन अट्रैक्शन आईज़ पे ही जाता है।
नेक्स्ट मैं एक डार्क ब्राउन शेड को सर्कुलर मोशन पे मेरे आउटर we पर अप्लाई कर रही हूँ। आज मैं एक glittery brown eye look create करने वाली हूँ, जो आप कोई भी ड्रेस के साथ डे और नाइट पे इजीली कैरी कर सकते हो। नेक्स्ट मैं शिमर आई शेडो को फ्लैट ब्रश की हेल्प से अप्लाई करने का कोशिश किया, लेकिन पिगमेंटेशन अच्छा नहीं आ रहा था, तो इसीलिए मैंने फिंगर से ही इसको अप्लाई कर लिया। नेक्स्ट मैं आईलाइनर के लिए स्टे क्विकी का लिक्विड आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ। This is one of the most affordable and best eyeliner और ये हंड्रेड परसेंट वाटर प्रूफ भी है। आज मैं बहुत ही थिन आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ विथ अ स्मॉल विंग। इसका टिप इतना अच्छा है कि आप कोई भी स्टाइल इजीली क्रिएट कर सकते हो। आईलाइनर यूज़ करने से पूरा लुक ही चेंज हो जाती है। नेक्स्ट मैं काजल के लिए भी आज स्टे क्विकी का badass kajal यूज़ कर रही हूँ और ये काजल बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है। नेक्स्ट मैं एक पेंसिल ब्रश की हेल्प से काजल को स्मज कर रही हूँ। मस्कारा के लिए आज मैं ब्लू हेवन का मस्कारा यूज़ किया। ये एक डेली वेयर मस्कारा है, बट ये बिल्कुल भी वाटरप्रूफ नहीं है। नेक्स्ट मैं उसी आई शेडो पैलेट से ही ब्राउन और ब्लैक शेड को मिक्स करके मेरे आईब्रोज़ को फिल कर रही हूँ। आई शेडो से ही आईब्रोज़ को फिल करना मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। आईब्रोज़ को सेट करने से विदाउट एनी मेकअप भी फेस बहुत ही अच्छा दिखता है।
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right.
Next मैं आज ponds का BB cream use कर रही हूँ। इसको मैं डॉट डॉट करके फुल फेस पर अप्लाई कर रही हूँ। I know now I am looking very bad. First मैं इसको हाथ से ही डैप डैप करके अप्लाई करूँगी। नेक्स्ट मैं एक डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ करूँगी। हाथ से ही थोड़ा ब्लेंड होने के बाद ही मैं डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ कर रही हूँ। I like to use this method, it gives me a better finish. Face पर अप्लाई करने के बाद नेक को बिल्कुल भी मत इग्नोर करिएगा। नेक और फेस का कलर अलग होने से बहुत ही गंदा दिखता है। अभी मेरे फेस पर BB cream बहुत अच्छे से ब्लेंड हो गया है। नेक्स्ट मैं फेस को सेट करने के लिए भी लैक्मे का radiance compact powder ही यूज़ कर रही हूँ। I like this compact more than Maybelline super fresh compact powder. Compact use करने से ही फेस पर ज़्यादा कवरेज मिलता है। Now I am done with my base makeup.
अभी बारी आती है कॉन्टूर, ब्लश एंड हाइलाइटर की, और सभी के लिए मैं आज सेम eyeshadow pallate का ही यूज़ करूँगी। Dark and light brown shade को मिक्स करके मैं मेरा कॉन्टूरिंग को कंप्लीट कर रही हूँ। अच्छे से ब्लेंड करना बहुत ही ज़रूरी होता है ताकि कोई हार्श लाइन ना दिखे। फेस कॉन्टूरिंग करने से फेस थोड़ा स्लिम दिखता है। नेक्स्ट सेम ब्राउन शेड से ही मैं मेरा नोज़ को भी कॉन्टूरिंग कर लूँगी। नेक्स्ट बारी आती है हाइलाइटर एंड ब्लश की। तो हाइलाइटर एंड ब्लश के लिए मैं सेम पैलेट से ही पिंकिश सिमरी शेड को अप्लाई कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं मेरे फेस का सभी यूजुअल पॉइंट को हाईलाइट कर रही हूँ। हाईलाइट करने से फेस थोड़ा ग्लोई ड्यूई दिखता है and I like dewy makeup look. Now without any lipstick कोई भी मेकअप लुक कंप्लीट नहीं होता है, जैसे मेरा फेस भी इनकम्प्लीट दिख रहा है। तो लिपस्टिक के लिए मैं आज मैटमी का लिक्विड लिपस्टिक अप्लाई कर रही हूँ। So now my face makeup is done, but अभी भी मेरे फेस पर कुछ मिसिंग लग रहा है ना, तो मैं एक बिंदी और झुमका से मेरा फुल लुक कंप्लीट कर रही हूँ।
I can't get you out of my mind.
So this is the final look and I hope you guys will like this look. So yeah, that's it for today. If you like me, then don't forget to subscribe to my channel and also press the bell icon. Like, comment and share. See you soon. Till then, bye bye.